कुछ स्वादिष्ट खाने का मन है, लेकिन बहुत लंबा समय kitchen में बिताना भी नहीं चाहते तो यह रेसिपी आपके लिए है। नमस्कार, आज मैं बना रही हूँ uttapam. Uttapam बनाने के लिए मैंने डोसा बैटर लिया है, उसमें डाला है नमक, पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लिया है। फिर मैंने यहाँ पर कुछ सब्जियाँ ली हैं, जैसे प्याज, शिमला मिर्च, टमाटर। आप अपने मनपसंद की और सब्जियाँ भी ले सकते हैं। चाट मसाला लिया है। चाट मसाला यहाँ पर बिल्कुल ही ऑप्शनल है, इसके बिना भी यह रेसिपी बहुत स्वादिष्ट लगेगी। तवा गरम किया है, तवे से धुआँ निकल जाए उसके बाद फ्लेम को लो करके उसमें मैंने डाला है बैटर, प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च। फिर मैंने इसमें ऐड किया है थोड़ा सा तेल, चाट मसाला। एक तरफ से पक गया है, इसे पलट दूंगी। दूसरी तरफ से भी गोल्डन ब्राउन होने तक सिकने दूंगी। दूसरी तरफ से गोल्डन ब्राउन हो गया है, हमारा uttapam रेडी है। याद रखें, दूसरा uttapam बनाने से पहले तवे पे थोड़ा सा पानी छिड़क कर उसको पोंछ लें। अब दूसरा मैंने बिना ऑयल के बनाया है। अगर आप थोड़े डाइट कॉन्शियस हैं, ऑयल अवॉइड करते हैं, तो आप बिना ऑयल के भी इसे बना सकते हैं। सेम प्रोसेस से मैंने तवे पे बैटर पोर किया है, उसमें डाली है सब्जियां, चाट मसाला। एक तरफ से सिकने के बाद उसे पलट दिया है, दूसरी तरफ से भी गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लिया है। अब हमारा uttapam सर्व करने को रेडी है। आप इसे किसी भी चटनी के साथ गर्मा-गर्म सर्व करिए, ये आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो इसे Like करें, Share करें और मेरे चैनल को Subscribe करना मत भूलिए।